कोरोना के संगटकाल में लोगों में उमंग तो है, उत्सा भी है, लेकिन हम सब को मन को छू जाए, वैसा अनुशाशन भी है, बहुत एक रूप में देखा जाए तो नागरिकों में दाईत्व का एहसास भी है, लोग अपना ध्यान रखते हुए, दूसरों का ध्यान रखते ह अपने रोजमरा के काम भी कर रहे हैं, देश में हो रहे हर आयोजन में, जिस तरह का सैयम और साथगी इस बार देखी जा रही है, वो अभूतपुर्वा है, गनेशोत्सों भी कहीं ऑनलाइन मनाये जा रहा है, तो ज्यादातर जगहों पर इस बार इको फ्रेंडी की प्रतिमा स्थापित की गई है, सात्यों हम बहुत बारीकियस अगर देखेंगे, तो एक बात अवश्या हमारे ध्यान में आएगी, हमारे पर्व और परियावरन, इन दोनों के बीच एक बहुत घहरा नाता रहा है, जहां एक और हमारे पर्वों में परियावरन और प्रक करव प्रकूति की रक्षा के लिए ही मनाए जाते हैं, जैसे विहार के पश्चिमी चंपारन में सदीयों से थारू आदिवासी समाज के लोग, 60 गंटे के लोगडाउन या उनके ही शब्दों में कहें तो, 60 गंटे के बरना का पालन करते हैं, प्रकृती की रक्षा के लिए बरना को हो, थारू समाज ने अपने परंपरा का हिस्सा बना लिया है और सद्यों से बनाया है, इस दोरान न कोई गाउं में आता है, नहीं कोई अपने घरों से बहार निकलता है और लोग मानते हैं कि अगर वो बहार निकले या कोई बहार से आया, तो उनके आने जाने से लोगों की रोजमरा की गतिविदियों से नए पैर पौधों को नुक्षान हो सकता है बरना की शुरुवात में भव्य तरीके से हमारे आदिवासी भायवेन पूझापाट करते हैं और उसकी समाप्ती पर आदिवासी परंपरा के गीत, संगीत, नुत्यक जम करके उसके कारकम भी होते हैं साथियों, इन दिनों कोणम का पर्व भी धुम धाम से मनाये जा रहा है, ये पर्व चीनिगम महिने में आता है, इस दोरान लोग कुछ नया खरीते हैं, अपने घरहों को सजाते हैं, पुकलम बनाते हैं, कोणम साधिया का हानन लेते हैं, तरह तरह के खेज और विताएं भी होती हैं, ओनम की धूंतों आज दूर सुदूर विदेशों तक पहुंची हुई है, आमेरिका हो, यूरप हो, या खाड़ी देशों, ओनम का उल्लास आपको हर कहीं मिल जाएगा, ओनम एक इंटरनेशनल फेस्टिवल बनता जा रहा है, साथियों, ओनम हमारी क किसानों की सक्ति से ही तो हमारा जीवन हमारा समाच चलता है, हमारे पर्व किसानों के परिसम से ही रंग बिरंगे बनते हैं, हमारे अन्न दाता को, किसानों की जीवन दाइनी शक्ति को बेदयों में भी भावत गवरव प्रण रुप से नमन किया गया है, रगवेद में मंत किसान को नमन है हमारे किसानों ने कोरोना के इस कठीन परिस्तितियों में भी अपनी ताकत को साबित किया है हमारे देश में इस बार खरीब की फसल की बूआई पिछले साल के मुकामले 7 प्रतिशत ज्यादा हुई है मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूँ उनके परिश्रम को दमन करता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों कोरोना के इस कालखंड में देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ रहा है लेकिन इसके साथ साथ कई बार मन में ये भी सवार आता रहा कि इतने लंबे समय तक घरों में रहने के कारण मेरे छोटे-छोटे बालमित्रों का समय कैसे बित्ता होगा और इसी से मैंने गांदिनगर की चिल्डरन उनिवर्सिटी जो दुनिया में एक अलग तरह का प्रयोग है भारत सरकार के महिला और भालविकास मंत्राले, शिक्षा मंत्राले, सुक्ष्म लगू और मध्यमुद्योग मंत्राले इन सभी के साथ मिलकर हम बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं इस पर मंत्राल किया, चिंतन किया मेरे लिए ये बहुत सुखत था, लापकारी भी था, क्योंकि एक प्रकार से इन मेरे लिए भी कुछ नया जानने का, नया सिखने का अवसर बन गया साथियों, हमारे चिंतन का विशय था, खिलोने और विशेश कर भारतिय खिलोने हमने इस बात पर मंत्राल किया कि भारत के बच्चों को नए नए टॉइस कैसे मिले, भारत टॉइ प्रोडक्शन का बहुत बड़ा हग कैसे बने वैसे मैं मन की बात सुन रहे बच्चों के माता पिता से छमा मागता हूँ क्योंकि हो सकता है, उन्हें अब ये मन की बात सुनने के बाद खिलोनों की नई-नई डिमान सुनने का शायद एक नया काम सामने आ जाएगा साथ्यों, खिलोने जहां एक्टिविटी को बढ़ाने वाले होते हैं, तो खिलोने हमारी आकांग्षाओं को भी उड़ान देते हैं खिलोने किवल मन ही नहीं बहलाते, खिलोने मन बनाते भी हैं और मकसद गढ़ते भी हैं मैंने कहीं पढ़ा कि खिलोनों के सबन्द में गुरुदेव रविद्रना टेगोर ने कहा था कि बेश्ट वो होता है जो इनकम्प्लीट हो, ऐसा खिलोना जो अधूरा हो और बच्चे मिलकर खेल खेल में उसे पुरा करें गुरुदेव टेगोर ने कहा था कि जब वो छोटे थे तो खुद की कलपना से घर में मिलने वाले सामानों से ही अपने दोस्तों के साथ अपने खिलोने और खेल बनाया करते थे लेकिन एक दिन बच्चपन के उन मौज मस्ति भरे पलों में बड़ों का दखल हो गया हुआ ये था कि उनका एक साथी एक बड़ा और सुन्दर सा विदेशी खिलोना लेकर आ गया खिलोनों को लेकर इतराते हुए अब सब साथी का ध्यान खेल से ज़्यादा खिलोने पर रह गया हर किसी के आकरशन का केंद्रा खेल नहीं रहा खिलोना बन गया जो बच्चा कल तक सब के साथ खेलता था, सब के साथ रहता था, घुल मिल जाता था, खेल में डूप जाता था वो अब दूर रहने लगा, एक तरह से बाकी बच्चों से भेज का भाव उसके मन में बैट गया मेंगे खिलोने में बनाने के लिए भी कुछ नहीं था, सिखने के लिए भी कुछ नहीं था, यानि कि एक आकरशक खिलोने ने एक उत्कुरुष्ट बच्चे को कहीं दबा दिया, छिपा दिया, मुर्जा दिया इस खिलोने ने धन का, संपती का, जरा बड़पन का प्रदर्शन कर लिया, लेकिन उस बच्चे की क्रेटिव स्पिरिट को बढ़ने और समरने से रोक दिया, खिलोना तो आ गया, पर खेल खत्म हो गया, और बच्चे का खिलना भी खो गया, इसलिए गुरुदेव कहते थे, कि खिलोने ऐसे होने चाहिए, जो बच्चे के बच्चपन को भार लाएं, उसकी क्रेटिविटी को सामने लाएं, बच्चों के जीवन के अलगरत पहलू पर खिलोनों का जो प्रभाव है, इस पर राष्टिय शिक्षा निती में भी बहुत ध थान दिया गया है, खेल खेल में सीखना, खिलोने बनाना सीखना, खिलोने जहां बनते हैं, वहां के विजीट करना, इन सब को करिकुलों का हिस्सा बनाया गया है, साथियों, हमारे देश में लोकल खिलोनों की बहुत समृद्ध परंपरा रही है, कई प्रतिभाशाली और क पुजक्षेत्र टॉय क्लस्टर्स यानि खिलोने के केंदर के रूप में भी विक्षित फो रहे हैं जैसे करनाटक के राम नगरम में चन्नापत्ना आंदर प्रदेश के कृष्णा में कॉंडापली तमिलनाड में तेंजोर असम में धूरी उत्तर प्रदेश का वारानसी कई स्थान है कई नाम गिना सकते हैं आपको जानकर आश्चर होगा कि ग्लोबल टॉय इंडिस्टी साथ लाग करोड रुपियों का इतना बड़ा कारोबार लेकिन भारत का हिस्सा उसमें बहुत कम है अब आप सोचिए कि जिस राष्ट के पास इतनी विरासत हो परंपरा हो दिवितता हो युवा आबादी हो क्या खिलोनों के बाजार में उसकी हिस्सेदारी इतनी कम होनी हमें अच्छा लगेगा क्या जी नहीं ये सुनने के बाद आपको भी अच्छा नहीं लगेगा देखे साथ यो टॉइ इंडिस्ट्री भहुत व्यापक है ग्रह उद्योग हो छोटे वर लगू उद्योग हो मसमीज हो इसके साथ साथ बड़े उद्योग और नीजी उद्यमी भी इसके दायरे में आते हैं इसे आगे बढ़ाने के लिए देश को मिलकर मेहनत करनी होगी अब जैसे आंदर परदेश के विज़ा का पट्टम में स्रीमान सीवी राजू है उनके गाउं के अती कुपक का टॉइस एक समय में बहुत प्रचलित थे इनकी खासियत ये थी कि खिलोने लकडी से बनते थे और दूसरी बात ये कि इन खिलोनों में आपको कहीं कोई एंगल या कौन नहीं मिलता था ये खिलोने हर तरफ से राउन होते थे इसलिए बच्चों को चोड की भी गुंजाश नहीं होती थी सीवी राजू ने एतिक कोपक का टॉइस के लिए अब अपने गाउं के कारीगरों के साथ मिलकर एक तरफ से नया मुमेंट शुरू कर दिया है बहतरीन क्वालिटी के एतिक कोपक का टॉइस बनाकर सीवी राजू ने स्थानिये खिलोनों की खोई हुई गरिमा को वापस ला दिया है खिलोनों के साथ हम दो चीजे कर सकते हैं अपने गवरव शाली अतीत को अपने जीवन में फिर से उतार सकते हैं और अपने स्वाणिम बेविश को भी समार सकते हैं मैं अपने स्टार्ट अप मित्रों को हमारे नए उद्यमयों से कहता हूँ टीम अप फॉर टॉइस आइए मिलकर खिलोने बनाएं अब सभी के लिए लोकल खिलोनों के लिए वोकल होने का समय है आइए हम अपने युहाओं के लिए कुछ नए प्रकार के अच्छी क्वालिटी वाले खिलोने बनाते हैं खिलोना वो हो जिसकी मवजूदगी में बचपन खिले भी, खिल खिलाए भी, हम ऐसे खिलोने बनाएं जो परियावरन के भी अनुकुल हो, साथियों इसी तरह अब कम्पूटर और स्पार्ट फोन के इस जमाने में कम्पूटर गेम्स का भी बहुत ट्रेंड है, ये गेम्स ब हिम्स भी अधिकतर बाहर की ही होती है, हमारे देश में इतने आइडियाज है, इतने कंसेप्ट्स हैं, बहुत सम्रिद्ध हमारा इतियात रहा है, कि हां हम उन पर गेम्स बना सकते हैं, मैं देश के युवार टैलेंट से कहता हूँ, आप भारत में भी गेम्स बनाईए, और भारत के भी गेम्स बनाईए, कहा भी जाता है, लेट दे गेम्स बिगिन, तो चलो, खेल शुलू करते हैं, साथियों, आत्म निर्भर भारत अभियान में, वर्चुयल गेम्स हो, टॉइज का सेक्टर हो, सबने बहुत महत्वपुर्ण भुभुई का निभानी है, और यह जब आज से सो वर्स पहले असयोग आंदोलन शुरू हुआ, तो गांदी जी ने लिखा था, कि असयोग आंदोलन देश वाशियों में आत्मसम्मान और अपनी शक्ति का बोध कराने का एक प्रयास है, आज जब हम देश को आत्म निर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, तो हमें पूरे आत्म इस्वास के साथ आगे बढ़ना है, हर क्षेत्र में देश को आत्म निर्भर बनाना है, असयोग आंदोलन के रूप में जो बीज बोया गया था, उसे अब आत्म निर्भर भारत के वटवरुक्ष में परिवर्तित करना हम सब का दाइक पह हैं, मेरे प्य इनोवेशन और सॉलूशन देने की क्षमता का लोहा हर कोई मानता है, और जब समर्पन भाव हो, संवेजना हो, तो ये शक्ती असीम बन जाती है, इस महने के सुरुवात में देश के युवाओं के सामने एक एप इनोवेशन चैलेंज रखा गया, इस आत्म निर्भर भारत एप इनोवेशन चैलेंज में हमारे युवाओं ने बढ़ चटकर के हिस्सा लिया, करीब साथ हजार एंट्री जाई, उसमें भी करीब करीब दो तिहाई एप्स, टीर टू और टीर थ्री शहरों के युवाओं ने बनाए हैं, ये आत्म निर्भर भारत के लिए, देश के भाविश के लिए बहुत सुभु संकेत है, आत्म निर्भर एप इनोवेशन चैलेंज के रिजर्ट देकर आप जरूर प्रभावित होंगे, काफी जाच परक के बाद, अलग-अलग कैटेगरी में लगबग दो दर्जन एप्स को एवर्ड भी दिये गए हैं, आप जरूर इन एप्स के बारे में जाने और उनसे जुड़े हो सकता है, आप भी ऐसा कुछ बनाने के लिए प्रेजित हो जाए, इनमें एक एप है, कुटू की कीड्स लर्निंग एप, ये छोटे बच्चों के लिए ऐसा इंट्रक्टिव एप है, जिसमें गानों और कहानियों के जरि बात-बात में ही बच्चे में साइंस में बहुत कुछ सीख सकते हैं, इसमें एक्टिविटीज भी हैं, खेल भी हैं, इसी तरह एक माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेट्फरम का भी एप है, इसका नाम है कू, क डबलो कू, इसमें हम अपनी मात्रु भाशा में, टेक्स, वीडि युवाओं के बीच काफी पॉपिलर हो रहा है, एक एप है, आस्क सरकार, इसमें चैटबोर्ड के जरिये आप इंट्रेक कर सकते हैं, और किसी भी सरकारी वजना के बारे में सही जानकारी हासिल कर सकते हैं, वो भी टैक्स, आडियो और वीडियो तीनों तरीकों से, यह और एप है, स्टेप सेट गो, यह फिटनेस एप है, अब कितना चले, कितनी कलरीज बन की, इस सारा हिसाफ यह एप रखता है, और आपको फिट रहने के लिए मोटिवेट भी करता है, मैंने कुछ ही उदार दिये हैं, कई और एप्स ने भी इस चैलेंज को जीता है, कई बि इक्वल टू, बुक्स एंड एक्सपेंस, जो हो वर्क प्लेस, FTC टालेंट, आप इनके बारे में नेट पर सर्च करिए, आपको बहुत जानकरी मिलेगी, आप भी आगे आए, कुछ इनोवेट करें, कुछ इंप्लिमेंट करें, आपके प्रयास, आज के छोटे-छोटे कमपनियों में बदलेंगे, और दुनिया में भारत की पहचान बनेंगे, और आप ये मत भूलिए, कि आज जो दुनिया में बहुत बड़ी-बड़ी कमपनिया नजर आती है न, बेबी कभी स्टार्ट अप हुआ करती थी, प्रिये देश्वासियों, हमारे यहां के बच्च करते हमारे विद्यार सी अपनी पूरी क्षमता दिखा पाएं, अपना सामर्थ दिखा पाएं, इसमें बहुत बड़ी भूमि का nutrition की भी होती है, पोशन की भी होती है, पूरे देश में सितम्बर महने को पोशन माह nutrition मन्त के रूफ में मनाये जाएगा, नेशन और nutrition का बहुत ग्यहरा सबंद होता है हमारी यह कहावत है यथा अन्नम तथा मन्नम यानि जैसा अन्न होता है वैसा ही हमारा मानसिक और बौदिक विकास भी होता है एक्सपर्स कहते हैं कि शीशू को घर्व में और बच्वन में जितना अच्छा पोशन मिलता है उतना अच्छा उसका मानसिक विकास होता है और वो स्फस्त रहता है बच्चों के पोशन के लिए भी उतना ही जरूरी है कि मा को भी पूरा पोशन मिले और पोशन या न्यूट्रिशन का मतलब कि इतना ही नहीं होता कि आप क्या खा रहे हैं कितना खा रहे हैं कितनी बार खा रहे हैं इसका मटलब है आपके शरीर को कितने जरूरी पोशक तत्व, नूट्रियन्स मिल रहे हैं आपको आयन, कैलसम मिल रहे हैं या नहीं, सोडियम मिल रहा है या नहीं, विटामिन्स मिल रहे हैं या नहीं ये सब नूट्रिशन के बहुत important aspects हैं nutrition के इस आंदोलन में people participation भी बहुत जरूरी है जन भागीदारी ही इसको सफल करती है पिछले कुछ वर्षों में इस दिशा में देश में काफी प्रयास किये गए हैं खास कर हमारे गाउँ में इसे जन भागीदारी से जन आंदोलन बनाये जा रहा है पोशन सप्ता हो पोशन मा हो इनके माद्यम से जादा से जादा जागरुपता पैदा की जा रही है स्कूनों को जोड़ा गया है बच्चों के लिए प्रतियोगीताएं हो उनमें awareness बढ़े इसके लिए भी लगातार प्यास जारी है जैसे क्लास में एक क्लास monitor होता है उसी तरह nutrition monitor भी हो report card के तरह nutrition card भी बने इस तरह की भी शुरुवात की जा रही है पोशन महा nutrition मंत के दोरान माय गौव पॉर्टर पर एक food and nutrition क्वीच भी आयोजित की जाएगी और साथ ही एक meme competition भी होगा आप खुद participate करें और दूसरों को भी motivate करें साथ ही अगर आपको गुजरात में सरदार वल्लभाई पटेल के statue of unity जाने का आउसर मिला होगा और covid के बाद जब वो खुलेगा और आपको जाने का आउसर मिलेगा तो वहाँ एक unique प्रकार का nutrition पार्क बनाया गया है खेल खेल में ही nutrition की शिक्षा आनन प्रमूत के साथ वहाँ जुरूर देख सकते हैं साथियों भारत एक विशाल देश हैं खान पान में धेर सारी विवित्ता हैं हमारे देश में छे अलग-अलग रूतियें होती हैं अलग-अलग खेत्रों में वहाँ के मौसम के हिसाब से अलग-अलग चीजे पैदा होती हैं इसलिए यह बहुत ही महत्वपूर है कि हर खेत्र के मौसम वहाँ के स्थानिय भोजन और वहाँ पैदा होने वाले अन्न, फल, सबजियों के अनुसार एक पोशक, nutrient-rich diet प्राहन बने, अब जैसे मिलिट्स, मोटे अनाज, रागी है, जवार है, यह बहुत अप्योगी पोशक आहार है एक भारतिय क्रशिकोश तयार किया जा रहा है, इसमें हर एक जिले में क्या-क्या फसल होती है, उनकी nutrition value कितनी है, इसकी पूरी जानकारी होगी, यह आप सब के लिए बहुत बड़े काम का कोश हो सकता है आईए, पोशन महा में पौश्टिक खाने और स्वस्त रहने के लिए हम सभी को प्रेदित करें प्रिय देशवाचियों, बीते दिनों जब हम अपना स्वतंतरता दिवस मना रहे थे, तब एक दिल्चस्प खबर पर मेरा ध्यान गया ये खबर है हमारे सुरक्षावलों के दो जाबाज किर्धारों की, एक है सोफी और दूसरी विदा, सोफी और विदा इंडियन आर्मी के श्वान है, डॉग्स है और उन्हें चीफ आफ आर्मी स्टाब कमंडेशन कार्ट से सम्मानित किया गया है, सोफी और विदा को ये सम्मानित लिए मिला, क्योंकि इन्हों ने अपने देश की रक्षा करते विए अपना कर्तव्य बक्षू भी निभाया है हमारी सेनाओं में, हमारे सुरक्षा बलों के पास ऐसे कितने ही बहदुर स्वान है, डॉग्स हैं, जो देश के लिए जीते हैं और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं कितने ही बमधमाकों को कितनी ही आतंकी साजिसों को रोकने में ऐसे डॉक्स ने बहुत एहम भूमिका निभाई है कुछ समय पहले मुझे देश की सुरक्षा में डॉक्स की भूमिका के बारे में बहुत विस्तार से जानने के बिला कई किसे भी सुने एक डॉक्स बलराम ने 2006 में अमरनात यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारुत खोज निकाला था 2002 में भावना ने आईडी खोजा था आईडी निकालने के दोरान आतंकीों ने विस्पोट कर दिया और स्वाम शहीद हो गए दो तीन वर्स पहले 36 गड के बीजापूर में CRPF का स्निफर डॉग क्रेकर भी आईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था कुछ दिन पहले ही आपने शायद टीवी पर एक बड़ा भाव करने वाला दरश्य देखा होगा जिसमें बीड पुलीस अपने साथी डॉग रॉकी को पुरे सम्मान के साथ आखरी बिदाई दे रही थी रॉकी ने तिन सो से जादा केसों को सुलजाने में पुलीस की मदद की थी डॉग की डिजास्टर मेनेजमेंट और रिश्क्यू मिस्संस में भी बहुत बड़ी भूमिका होती हैं भारत में तो नेशनल डिजास्टर डिस्पॉंस फोर्स एंडी आरेफ ने ऐसे दरजनों डॉग को स्पेशली ट्रेंड किया है कही भूकम पाने पर इमारत गिरने पर मलवे में दबे जीवित लोगों को खोज निकालने में ये डॉग्स बहुत एक्सपर्ट्स होते हैं साथियो मुझे यह भी बताया रहा कि इंडियन ब्रीड के डॉग्स भी बहुत अच्छे होते हैं बहुत सक्षम होते हैं इंडियन ब्रीड में मुधोल हाउंड है हिमाचली हाउंड है ये बहुत ही अच्छी नश्ट्रे हैं राज पलायम कन्नी चिप्पी पर आई और कॉम्बाई भी बहुत सांदार इंडियन ब्रीड है इनको पालने में खर्ज भी काफी कमाता है और ये भारतिये माहौल में ड रही हैं पिछले कुछ समय में आर्मी सीसटेफ एनेसजी ने मुदोल हाउंड डॉउस्कों प्रेन करके डॉउक्सकॉड में सामिल किया है CRPF ने कुंबाई डॉक्स को सामिल किया है Indian Council of Agriculture Research भी भारतिय नसलके डॉक्स पर रिसर्च कर रही है मक्सद यही है कि Indian Brits को और बहतर बनाया जा सके और उपयोगी बनाया जा सके आप इंटरनेट पर इनके नाम सर्च करिए इनके बारे में जानिए आप इनकी खुबसूरती इनकी क्वालिटी देखकर हिरान हो जाएंगे अगली बार जब भी आप डॉक पालने की सोचे आप जरूर इन में से ही किसी Indian Breed के डॉक को घर लाए आत्म निरभर भारत जब जन मन का मंत्र बनी रहा है तो कोई भी खेतर इससे पीछे कैसे छूट सकता है मेरे प्रिय देशवासियों कुछ दिनों बाद 5 सितंबर को हम सिक्षक तिवस मनाएंगे हम सब जब अपने जीवन की सफलताओं को अपनी जीवन यातरा को देखते हैं तो हमें अपने किसेन किसी सिक्षक की याद अवश्याती है तेजी से बदलते हुए समय और कोरोना के संकटकाल में हमारे शिक्षकों के सामने भी समय के साथ बदलाव की एक चुनवति रगती है मुझे खुशी है कि हमारे शिक्षकों ने इस चुनवति को नकेवर्च विकार किया बल्कि उसे अुसर में बदल भी दिया है पढ़ाई में तक्रीका जादा से जादा उप्यूब कैसे हो नए तरीकों को कैसे अपनाए है छात्रों को मदद कैसे करे यह हमारे शिक्षकों ने सहजता से अपनाया है और अपने स्टूडन्स को भी सिखाया है आज देश में हर जगह कुछन कुछ इनोवेशन हो रहे है सिख्षक और छात्रों मिलकर कुछ नया कर रहे है मुझे वरोसा है जिस तरह देश में राश्ट्रिय शिक्षानिती के जरिये एक बड़ा बड़ला होने जा रहा है हमारे सिक्षक इसका बिलाब छात्रों तक पहुंचाने में एहम भूमी का निभाएंगे साथियों और विशेशकर मेरे सिक्षक साथियों वर्थ 2022 में हमारा देश स्वतंतरता के 75 वर्ष का परव मनाएगा स्वतंत्रता के पहले अनेग वर्षों तक हमारे देश में आज़ादी का जंग उसका एक लंबा इतिहास रहा है इस दोरान देश का कोई कौना ऐसा नहीं था जहां आज़ादी के मतवालों ने अपने प्राण नियुशावर न किये हो अपना सर्वस्व त्याग न दिया हो ये बहुत आवशक है कि हमारी आज की विड़ी हमारे विद्यार्ती आज़ादी की जंग हमारे देश के नायकों से परिचीत रहे उसे उतना ही मैसूस करे अपने जीले से अपने ख्षेत्रे में आज़ादी के अंदोलन के समय क्या हुआ कैसे हुआ कौन सहीद हुआ कौन कितने समय तक देश के लिए जेल में रहा ये बाते हमारे विद्यार्ती जानेंगे तो उनके व्यक्ति तो में भी इसका प्रभाव दिखेगा इसके लिए बहुत से काम किये जा सकते हैं जिसमें हमारे सिक्षकों का बड़ा दाइक है जिसे लेकर विद्यार्ति वर्से रिशर्च किरवाई जा सकती हैं उसे स्कूल के हस्त लिखित अंके के रूप में तैयार किया जा सकता हैं आपके शहर में स्वतंत्रत अंदौन से जुड़ा को इस्थान हो तो छाट्र-चाट्राओं को वहले जा सकते हैं किसी स्कूल के विद्य के हजारों लाखों अनसंग हिरोच को सामने लाएंगे जो देश के लिए जीए जो देश के लिए खब गए जिनके नाम समय के साथ विस्मृत हो गए ऐसे महान व्यक्तित्व две को अगर हम सामने लाएंगे आज आज़ी के 75 वर्ष में उन्हें याद करेंगे तो उनको सच्ची सरधाजली होगी और जब 5 सितंबर को सिक्षक दिवस मना रहे हैं तब मैं मेरे सिक्षक साथियों से जुरूर आगरह करूँगा कि वे इसके लिए एक माहुल बनाएं सब को जोड़े और सम मिल करके जुट जाएं मेरे प्रिये देशवासियों देश आज जिस विकास यात्रा पर चल रहा है इसकी सफलता सुखत अभी होगी जब हर एक देशवासी इसमें शामिल हो इस यात्रा का यात्री हो इस पत का पतीक हो इसलिए ये जरूरी है कि हर एक देशवासी स्वस्त रहे सुखी रहे और हम मिल करके कोरोना को पुरी तरह से हराएं कोरोना तभी हरेगा जब आप सुरक्षित रहेंगे जब आप दोगज की दूरी मास्क जरूरी इस संगल्प का पूरी तरह से पालन करेंगे आप सब स्वस्त रहिए सुखी रहिए इनी सुब कामनाओं के साथ अगली मन की बात में फिर मिलेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार आपन मुक्तो है कि पंतब्रधान नरेंदर मोधी नी अत्ता मन की बात मधून देशवासियानना संबोधित के लेला आहे मा खेलाक चाक्षितरात मधे देखिल भारताना कशारितीन अगरक्रम घेनाची गरज आहे विविधा क्रिडा प्रकारान मधे तेखिल भारताला संथी आहे त्यास बोरबर सर्न निसर्गाज़ अपलाची असलेनन नात आप ए विषयक देखिल विविधा राज自 आतले संसकुरितीन विषयित महिती देली एक ब्रेक गिन अपना परत भेटना रोत पह अफेच आओटर नीस 18 लोग अगा झाल, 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 झाल